नमस्कार फ्रेंड्स, मैं doctor Anuj India TV online in tv media network पे हूं मैं, और आज इतने अहम सवाल कैंसर, आपको पता होगा कि ये लाइलाज नहीं इलाज करने योग्य बीमारी है, जो 1800 के बाद 19वीं सदी में जब ये कैंसर डिटेक्ट हुआ था तो लोगों के सामने एक इतनी बड़ी समस्या आ गई थी जिसको जूझते हुए आपने दो साल बिताए हैं मात्र कोविड। ये कोविड से दस गुना डरावना बीमारी हुआ करता था 19वीं शताब्दी में कि जब कैंसर डिटेक्ट हुआ लोगों को लगा कि अब बचना मुश्किल है, पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। लेकिन उसके बाद हमारे साइंटिस्ट ने, हमारे डॉक्टर्स ने, हमारे लोगों ने दिन रात एक करके इस बीमारी के इलाज करने के लिए बहुत सारी थेरेपी का निजात किया और उसमें आज हम फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज में भी लगभग 50 परसेंट क्योर करने की ताकत रखते हैं। मतलब थर्ड स्टेज का 50 परसेंट और फोर्थ स्टेज ही कैंसर डरावना है, बाद बाकी कैंसर बहुत ही आसान, बहुत ही क्यूरेबल और बहुत ही इसको ठीक करने लायक बीमारी है। हमारे बीच आज यहाँ पर सुरभि शाखा और मारवाड़ी युवा मंच के तत्वाधान में रुंगटा स्टील, I think उन्होंने दिया हुआ एक वैन है जो कैंसर डिटेक्शन वैन है जो पीछे खड़ी हुई है, आप दिखाई दे रहे होंगे। ये पूरे भारतवर्ष में दौड़ती है और सभी मरीजों को उनके घर से निकालकर टेस्ट करती है और उनको ये बताती है कि आपको कैंसर है या नहीं है। क्यों? क्योंकि जांच करने में अगर फर्स्ट और सेकंड स्टेज में आप अगर हैं तो आपकी बीमारी बिल्कुल ठीक होगी। आपको पता होगा भारतीय क्रिकेटर युवराज सिंह का नाम आप सब लोग जानते होंगे, उन्होंने, उनको कैंसर था लेकिन सेकंड स्टेज को पार कर रहा था, थर्ड स्टेज में एंट्री मारी थी कैंसर ने और युवराज सिंह ने प्रॉपरली केयर किया और उस बीमारी को लड़ा बीमारी से और आज जीतकर भारत को कितने मैच को जिता दिया है। आज हमारे बीच एक्सपर्ट हैं जो कैंसर डिजीज को बहुत ही ज़्यादा एकदम बिल्कुल उसको लाइट वे में पेशेंट्स को कम्युनिकेशन के द्वारा कन्वे करती हैं, उनको मैसेज देती हैं, उनको क्योर करती हैं और उनको बताती हैं कि ये बीमारी ठीक हो सकती है। वही डॉक्टर हमारे बीच मौजूद हैं। अपना परिचय बताने के साथ कैंसर के बारे में कुछ बताइए।
हम doctor Shaila Zareen Paul M T M H से रजिस्ट्रार और हम लोग तो एवरीडे हम लोग कैंसर ही पेशेंट्स देखते हैं। हमारा तो कैंसर हॉस्पिटल है, वहाँ हर तरह के फीमेल में जैसे कि सबसे ज़्यादा कॉमन ब्रेस्ट कैंसर और सर्विक्स कैंसर, जैसे यूट्रस का कैंसर है, तो हमारे पेशेंट्स बहुत ज़्यादा आता है।
हम्म,
अभी तो बहुत ज़्यादा अवेयरनेस हो गया है कैंसर का, तो उसमें है कि पेशेंट्स जैसे ही कुछ स्टार्ट होता है वो लोग तुरंत अपना जांच कराने आते हैं। हमारे यहाँ ओपीडी चलती है, हम लोग ओपीडी में उनके फाइलें बना करके हम लोग उनका सारा जितना भी कंप्लेंट्स है वो सब करके उस हिसाब से हम लोग सीटी स्कैन जो भी एमआरआई सब कुछ करा के, बायोप्सी करा के अगर वैसा कुछ है आ, कुछ फाइंडिंग्स में मिला हमारे, पैप्समियर वगैरह करते हैं हम लोग सर्विक्स कैंसर में, तो कुछ वैसा फाइंडिंग मिला तो वो तुरंत पता चल जाता है और पेशेंट इतने अवेयर हैं कि वो लोग तुरंत इलाज भी करवाने के लिए आ जाते हैं। हमारे यहाँ सभी कुछ अवेलेबल है, हम लोग हर कुछ कीमोथेरेपी, रेडिएशन हर कुछ देते हैं। वैसे ही ब्रेस्ट कैंसर में भी जैसे ही ब्रेस्ट लंप पता चलता है लेडीज़ को, जो बहुत कॉमन है, तो वो लोग भी तुरंत आती हैं, उनका हम लोग वैसे ही हम लोग उनका सारा कुछ जांच करते हैं। जांच करने के बाद हम लोग मैमोग्राफी हमारे यहाँ होती है, हम लोग मैमोग्राफी करते हैं, अल्ट्रासाउंड ब्रेस्ट होता है वो भी करते हैं हम लोग। उससे जो भी फाइंडिंग्स हुई उसमें एफ एन ए सी वगैरह करके या बायोप्सी करके अगर ऑपरेबल है तो ऑपरेशन करवाते हैं हम लोग, और उसके बाद फिर रेडिएशन कीमोथेरेपी दे करके सब इलाज प्रॉपर हो जाता है, पेशेंट क्योर होता है। उसके बाद पेशेंट को हम लोग फॉलोअप के लिए भी बुलाते रहते हैं। ये दो कॉमन बहुत ज़्यादा है। उसके बाद फिर मेल में ओरल कैंसर बहुत कॉमन है। ओरल कैंसर में जैसे वो बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू वगैरह लेने वाले पेशेंट्स हैं, तो उनका ओरल कैंसर, उसमें भी थोड़ा भी चेंजेस ओरल हाइजीन, अभी तो बहुत सारे कैंप वगैरह होने लगे हैं, तो हम लोग अक्सर कैंप अटेंड करते हैं, वहाँ पेशेंट्स को कलेक्ट करते हैं।
जी जी।
वो पेशेंट्स आते हैं, अपना सभी इन्वेस्टिगेशंस होते हैं जिसमें बायोप्सी वगैरह अगर ज़रूरत हो, कोई वैसा ग्रोथ है तो हम लोग वो सब करते हैं। उसका बायोप्सी रिपोर्ट पॉजिटिव आया तो उसके बाद भी हम लोग उस हिसाब से CT scan face and neck वह सब करा करके उसके बाद उनका रेडिएशन, कीमोथेरेपी जो भी स्टेज के हिसाब से होता है करके हम लोग क्योर करते हैं।
एक आखिरी सवाल, हाँ बताएं आप क्या बोलना चाह रहे हैं।
और उसके बाद जैसे gall bladder cancer, gall bladder का भी है, और रेक्टम कैंसर, ये सब कैंसर तो हर पार्ट का होता है, लेकिन ये सब उतना ज़्यादा कॉमन नहीं है जितना कि ओरल कैंसर, ब्रेस्ट और सर्विक्स है। ये तीनों बहुत ज़्यादा कॉमन कैंसर है हमारे।
मैं आखिरी सवाल ये जानना चाहता हूँ कि क्या कैंसर से डरने की ज़रूरत है या कैसे लोग सामने आए, क्योंकि आप लोग दिन रात एक करके कैंसर को बिल्कुल दुनिया से ख़त्म करने की कोशिश में हैं, तो कैसे लोग सामने आए और लोग के मन में क्या भाव रहे, जरा वो सब पूरे भारतवर्ष के लोगों को बताएं आप।
देखिए, कैंसर तो आजकल कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। आ, लोग इतने ज़्यादा अवेयर हो गए हैं क्योंकि जगह जगह कैंप्स हो रहे हैं सब कुछ। अब जहाँ यहाँ भी जैसे आप लोगों ने मारवाड़ी युवा मंच वालों ने करवाया है, ये सब बहुत आसान हो गया है पेशेंट्स के लिए। ऐसे इसमें फ़ीस वगैरह भी नहीं है, तो चलते फिरते हर लोग आते हैं, उसमें टेस्ट होता है, कोई भी अर्ली जो डिटेक्शन हम लोग कर लेते हैं उसमें इलाज बहुत आसान हो जाता है। अब जो लोग नहीं दिखाते हैं, जैसे उनको पता ही नहीं है कि कैंसर है या क्या है, तो वो मुश्किल है। तो जैसे ही अर्ली डिटेक्शन होता है, हम लोग तुरंत उसका इन्वेस्टिगेट करा के इलाज करवा दें अगर पेशेंट्स का, तो बहुत आसान है कैंसर से जीतना। ऐसी कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बस इसका अवेयरनेस होना चाहिए। और हम कह रहे हैं जगह जगह कैंप्स होना चाहिए जिसमें लोगों का टेस्ट होता रहे, उसके अच्छे से पता चले।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने कीमती समय निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं उन युवाओं से बात करना चाहता हूं जिनके सौजन्य से आज ये वैन खड़ी है और एस आर रुंगटा ग्रुप चाईबासा, जो कि जानी मानी कंपनी है और समाज सेवा के लिए बहुत ही प्रसिद्ध कंपनी है और हमारे देश और दुनिया में रुंगटा स्टील और रुंगटा सर्विसेज के नाम से जानी जाती है। तो मैं इनसे जानना चाहता हूं कि आपकी मेहनत, क्योंकि आप जैसे युवा और मैडम जैसे एक्सपर्ट जब हमारे देश में कैंसर के पीछे पड़ेंगे तो कैंसर लोगों तक पहुंच नहीं पाएगा और कैंसर हमें छोड़कर जरूर भागेगा, पूरे देश को छोड़कर भागेगा। आप क्या कहना चाहेंगे?
एक तो आज के जो लाइफस्टाइल हो गई है, लोग पौष्टिक खाना छोड़कर हम फास्ट फूड की तरफ भाग रहे हैं बहुत तेज़ी से, और ये सिगरेट पीना और ये सब आजकल एक स्टेटस सिंबल यूथ जो है बहुत भटक रहे हैं।
जी। हम्म। जी।
उनको समझना है कि ये कोई स्टाइल मारने की चीज़ नहीं है और इससे आपको बहुत गहरा नुकसान हो रहा है।
जी। जी।
आप हो सकता है शुरुआती दिनों में आप उसको स्टाइल के तौर पर करते हैं कहीं पर, लेकिन वो बाद में आपके लिए बहुत बड़ा नुकसान है।
जी।
और कैंसर अब इतना जागरूक हो चुके हैं लोग। एक समय ऐसा भी था जब हम जाते थे कहीं पर और हम लोग कहते थे कि हम आज यहाँ पे कैंसर जांच शिविर लगाने आए हैं, तो लोग भाग जाते थे।
हम्म।
कहते थे अगर हमको कैंसर निकल गया तो क्या होगा। हमने उनको समझा सर निकला तो ही आपका इलाज होगा।
जी बिल्कुल, बेस्ट। हम्म।
अगर आप ना आप इलाज ही नहीं करवाओगे, आप टेस्ट नहीं करवाओगे, आपको पता ही नहीं चलेगा।
हम्म।
क्योंकि कैंसर का सबसे सरल इलाज है कि वो फर्स्ट सेकंड स्टेज पे ही हम उसको ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दें।
बिल्कुल।
जितना डिले करेंगे उतना ख़राब होता है कैंसर।
जी बिल्कुल।
तो हमारी कोशिश यही है पूरे भारतवर्ष में मारवाड़ी युवा मंच की तरफ से कि सभी को हम लोग निःशुल्क यह सेवा दे पाएँ, जिससे अधिक से अधिक लोगों को लाभ पहुंच सके।
धन्यवाद, धन्यवाद। आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि आप जैसे युवाओं के कंधे पर बड़ी जिम्मेवारी है।
ऑल इंडिया मारवाड़ी युवा मंच के मुख्य प्रकल्पों में से हमारा कैंसर जागृति भी एक मुख्य प्रकल्प है। तो उसके तहत हम लोग हर दो साल में शिविर लगाते हैं। यह वैन जो है पूरे भारतवर्ष में भ्रमण करती है और वैन का 2016 में एस आर रुंगटा ग्रुप के थ्रू गठन हुआ था और उसका मुख्य प्रकल्प यही था कि यह उन रिमोट लोकेशंस में भी जा कर के लोगों को सेवाएं पहुंचाए और लोगों को जागरूक करे ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपना जांच करवाएं और प्राथमिक चरण में ही अपना इलाज करवा पाएँ। उसके तहत हम लोगों को बहुत हर्ष होता है यह बताने में कि हमने अभी तक भारतवर्ष में 45 लाख लोगों का जांच किया है, जिसमें से लगभग 2000 लोगों को प्रारंभिक जांच में पॉजिटिव पाया गया और उनका इलाज करने में भी हम लोगों ने योगदान और सहायता प्रदान की है।
वाह,
हमारे स्टेट में भी महा मुख्यमंत्री योजना चल रही है, जिसके तहत लोगों को आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। तो लोगों से यह आग्रह है कि वह सामने आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा रूप में अपना योग जांच करवाकर अपना इसका इलाज संभव कर सके।
सामने आए, इसका लाभ उठाएं। ठीक है, बहुत सुंदर बात कहा इन्होंने। 45 लाख लोग। और बाकी हमारे बीच एक और डॉक्टर साहब मौजूद हैं, मैं चाहूँगा कि आएँ, और एस के प्रसाद सर कि मैं ज़रूर चाहूँगा कि सर दो शब्द बोलें। आज युवाओं ने बहुत बड़ी कारमात कर ली, 45 लाख लोगों को चेक किया और लगभग 2000 को डिटेक्शन में वो कैंसर ये हुआ, डिटेक्ट हुआ और उसको ठीक किए।
बहुत ही सराहनीय ये कार्य है और एक कदम है रुंगटा ग्रुप की तरफ से और मैं युवाओं का सम्मान और उनका उत्साहवर्धन करना चाहता हूँ। ये बहुत ही अच्छा सोशल स्टेप है क्योंकि ये जो कैंसर जिसके बारे में ये कैंप हो रहा है, ये इसके बारे में जागरूकता बहुत ही कम है लोगों में, इवन पढ़े लिखे लोगों में भी।
जी।
तो अगर लोगों को जागरूक करके हम कैंसर को शुरुआती स्टेज में पकड़ पाएंगे तो इलाज भी, निदान संपूर्ण निदान भी संभव है और नहीं तो बहुत ही कम कॉम्प्लिकेशंस के बगैर पेशेंट आराम से अपनी ज़िंदगी जी सकता है। क्योंकि हम देख रहे हैं कि खासकर मेरा अनुभव जो इस स्टील सिटी जमशेदपुर से जुड़ा हुआ है, विगत तीस वर्षों से मैं यहाँ अपनी चिकित्सा सेवा प्रदान कर रहा हूँ। तो मैंने एज ए फिजिशियन पाया है कि काफ़ी कम उम्र के लोगों में खासकर ये मुंह का कैंसर, गले का कैंसर, फेफड़ा का कैंसर, औरतों में स्तन का कैंसर और बड़े लोगों में प्रोस्टेट का कैंसर, बोन कैंसर और जो लोग ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं, शराब का सेवन करते हैं, उनमें इवन लीवर का कैंसर भी, ये सब बहुत कॉमन है।
जी।
ब्रेन ट्यूमर्स भी अचानक बच्चों में बिना गलती के वजह से भी, बहुत अपनी कोई गलती के बगैर भी बहुत सारे तरह के कैंसर पाए जाते हैं। तो बट उनको अगर हम जल्दी पकड़ लें तो आप जानते हैं बहुत तरह के निदान अभी संभव है हमारे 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 देश में, हमारे मुल्क में। आप जानते हैं जमशेदपुर में इवन यहाँ भी एक कैंसर हॉस्पिटल है जहाँ जांच की सुविधा है।
जी जी।
आप ज़रूरत नहीं है कि बहुत दूर बॉम्बे जाएं या देश के बाहर जाएं, इवन रांची, पटना सब जगह कैंसर के डॉक्टर्स अवेलेबल हो गए हैं झारखंड।
मतलब पता चल जाए तो इसको क्योर किया जा सकता है।
हाँ, अपने अपने शहर में, अपने ही राज्य में रह के कम से कम खर्चे में इलाज संभव है।
जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
धन्यवाद धन्यवाद।
धन्यवाद धन्यवाद। अब हमारे बीच एक युवा डॉक्टर हैं, मैं इनसे जानना चाहूँगा कि आप क्या कहेंगे इस विषय पर।
मैं तो समाज के लिए ही बना हूँ।
जी बस।
मैं लगभग तीन वर्षों से इस शहर में हूँ और कई सरकारी हॉस्पिटल में मैं निःशुल्क सेवा देता हूँ। इसके अलावा फोर्स के सभी हॉस्पिटल में मैं यहाँ अपनी निःशुल्क सेवाएं देता हूँ और मैं ग्राउंड जीरो लेवल तक जाता हूँ। टाउन में तो कैंसर का अवेयरनेस बहुत है, लेकिन देहात में इसकी अभी भी कमी है। मेरा उस पर एक छोटा सा काम चल रहा है। सर्वाइकल कैंसर के लिए टाटा कमिंस में एचआर हैं हेड मृदुल जी, उन्होंने हमसे संपर्क साधा है कि हमको सर्वाइकल कैंसर का वैक्सीन कुछ खरीद के देहात में दिलवाना है। तो हम उनको मैडम के ही हॉस्पिटल में डॉक्टर अमिताभ चटर्जी सर हैं, उनका नंबर दिए हैं।
मन मन कहने का मतलब कि देहात में आप उस चीज़ को
हाँ, और मारवाड़ी युवा मंच के लोगों का मैं धन्यवाद ज्ञापन करना चाहता हूं कि इस तरह का अविश्वसनीय काम वो कर रहे हैं और उनसे गुजारिश होगा कि वो देहात में भी अगर कोशिश हो तो मैं भी उनके साथ चल सकता हूं, एक आध बार वहाँ भी कैंप लगाने की कृपा करें।
बहुत बहुत धन्यवाद। आज हमारे सीए सर ने एक बात कही थी, आप लोगों ने सुना होगा कि आप तुलसी के पौधा देते हैं, मतलब आप मिट्टी से जुड़े हुए हैं। डॉक्टर साहब ने वही बात बताई है कि मिट्टी से जुड़े हुए हैं तो गांव की तरफ चलिए। शहर में तो अवेयरनेस और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो मिलती हैं लोगों को, लेकिन गांव में बहुत ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, खासकर कैंसर को लेकर जो ये वैन जाए तो वहाँ भी लोगों का चेकअप हो, वहाँ भी उन लोगों को बढ़िया से बढ़िया बस इसके बाद मैं ये कहना चाहता हूं कि कैंसर लाइलाज बीमारी नहीं है।
मैं कुछ
जैसे डॉक्टर साहब लोगों ने कहा, बताया, एक्सपर्ट ने बताया, मैडम ने बताया कि ये अगर आपने शुरुआती दौर में आपने इसको समझ लिया, जान लिया, तो कैंसर हमेशा के लिए आपके शरीर से विदा हो जाएगा। एक नहीं सैकड़ों एग्जाम्पल हैं, कई एक क्रिकेटर्स हैं, कई एक फिल्म एक्टर्स हैं जिन्होंने कैंसर को समझा, चेक करवाया, जांच करवाया और फिर ठीक होकर फिर आज आपके सामने वही रिदम में, वही एनर्जी में काम करते आ रहे हैं। और ये जान लीजिए कि कैंसर कोई ऐसी डिजीज़ नहीं जो बाहर से आती है, वो हमारे खाने पीने के ए, अनुचित व्यवहार की वजह से आती है। और शरीर में टिश्यू जो बनते हैं, सेल्स बनते हैं, वही अनप्लान्ड वे में, अनकंट्रोल वे में जब बनने लगे और एक जगह स्टोर हो जाएं तो वही कैंसर का रूप होता है और वही कैंसर बन जाता है। तो इन सब लोगों ने जो बताया उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। India TV online की मुहिम है कि इंडिया में ही नहीं पूरी दुनिया में कैंसर न रहे, क्योंकि कैंसर होने से आर्थिक, सामाजिक और शारीरिक क्षति होती है और इसका कोई भरपाई नहीं कर सकता। नमस्कार, डॉक्टर अनुज शर्मा की तरफ से।